साथियों, हमारी सरकार ने न सिर्फ चुनौतियों को स्वीकार किया है, बल्कि उनके समाधान को लेकर गंभीरता से प्रयास भी किए हैं। मुझे याद है जब दो हज़ार चौदह में सरकार बनने के बाद पिछली सरकार के दौरान हुए एनपीएस और उसे छिपाने के लिए की गई गड़बड़ियों की बात सामने आई थी, तो क्या स्थिति थी। हमने इस घोटाले को देश के सामने ला करके इसे निपटने का रास्ता बनाया। अब insolvency and bankruptcy code I B C की वजह से करीब तीन लाख करोड़ रुपए की वापसी सुनिश्चित हुई है। वैसे आपको याद है ना, एनपीएस को लेकर कुछ लोगों ने कितना हल्ला मचाया था। एक पैटर्न का ही हिस्सा था। हर संसद सत्र से पहले ये लोग कोई न कोई नया झूठ गढ़ लेते हैं और फिर इसे सभी पर थोपा जाने लगता है। एक सत्र होगा, एक किसी पसंदीदा जगह की जगह कोई खबर छपवाई जाएगी या ब्रेकिंग न्यूज बना दिया जाएगा और फिर पूरा उनका इकोसिस्टम उसे लेकर उड़ जाएगा। आप लोग मीडिया में तो बैकग्राउंडर पैकेज बनाते हैं, सारी कड़ियों को जोड़ते हैं। याद करिए, एनपीएस को लेकर यही पैटर्न चला, ईवीएम को लेकर यही पैटर्न चला, रफाल को लेकर यही पैटर्न चला। कुछ दिन पहले जब सरकार ने ऐतिहासिक रूप से कॉर्पोरेट टैक्स कम किया तो फिर कुछ कुछ शुरुआत की गई थी। और आजकल इलेक्शन बोर्ड इनका फेवरेट बन, बन गया है।